क्वेश्चन नंबर थ्री चलते हैं। बोल रहा है कि लोकल मैक्सिमा लोकल मिनिमा निकालो और उसके बाद उनकी वैल्यू भी निकालो। आपको फंक्शन दिए हुए, बोला local maxima local minima points निकालो, उसके बाद उसकी वैल्यूज़ निकालो। तो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं एक एक करके। Local maxima local minima and its value. तो पहला फंक्शन है f x equal x square. तो हम कैसे भी जा सकते हैं, okay, first derivative second derivative जो हमारा कन्वीनियंट होगा। तो हम क्या करेंगे, f dash x equal zero करेंगे। तो एफ डैश एक्स कितना हो गया, टू एक्स, और इसको हम जीरो रखेंगे, एफ डैश एक्स को रखेंगे हम जीरो, इसको जीरो रखा तो टू एक्स इक्वल जीरो हो गया, तो एक्स की वैल्यू कितना हो गया, जीरो। ओके, अब देखो अगर मैं डबल डिफ्रेंसिएशन करता हूँ, डबल डिफ्रेंसिएशन करता हूँ तो मेरा हो जाएगा टू। ओके, टू हो जाएगा, टू ग्रेटर देन जीरो है, तो यहाँ पे ये जो पॉइंट मिला वो कौन सा है, मिनिमा वाला पॉइंट है। क्या है, मिनिमा, पॉइंट ऑफ मिनिमा। तो x इक्वल जीरो पे आपको पॉइंट ऑफ मिनिमा मिलेगा और इसकी वैल्यू भी कितनी मिल जाएगी, x इक्वल जीरो पे जीरो वैल्यू मिल जाएगी। तो इसकी मिनिमम वैल्यू कितनी मिली, जीरो, और पॉइंट ऑफ मिनिमा कितना मिला, जीरो। इसको इस तरह से ग्राफ से भी देख सकते हैं आप। देखो y इक्वल एक्स स्क्वायर का ग्राफ आपको बनाना आता है, इस तरह से बनता है। ये ग्राफ मिनिमम नीचे से नीचे कितना जा रहा है, जीरो तक। तो यहाँ पे x की वैल्यू भी जीरो है, y की वैल्यू भी जीरो है, मतलब पॉइंट ऑफ क्रिटिकल पॉइंट भी जीरो है, पॉइंट ऑफ मिनिमा भी जीरो है, और उसकी y की वैल्यू मतलब जो मिनिमम वैल्यू है वो भी जीरो है। इस तरह से भी आप देख सकते हो। ओके, क्वेश्चन नंबर टू है g x equal x cube minus three x. क्या है, सेकेंड क्वेश्चन है g x equal x cube minus three x. वही करेंगे हम डिफ्रेंसिएशन, तो g dash x equal three x square minus three हो गया। क्या करेंगे, इसको जीरो रखेंगे, जी डैश एक्स इक्वल हो गया जीरो, तो three x square minus three equal हो गया जीरो, तो एक्स स्क्वायर इक्वल हो गया वन, क्योंकि ये थ्री इस तरफ जाएगा और थ्री डिवाइड हो जाएगा, तो three divide by three one हो गया। तो एक्स यहाँ पे आ गया आपका प्लस माइनस वन। दो वैल्यू मिली एक्स की, एक तो मिली वन और एक माइनस वन, दो क्रिटिकल पॉइंट मिले। अब देखते हैं ये पॉलिनोमियल फंक्शन है तो माइनस इन्फाइनाइट से इन्फाइनाइट तक वेरी करेगा। ये आपको मिला माइनस वन और ये मिला वन। अब देखते हैं इनके बीच में एक वैल्यू ले लो माइनस टू, इनके बीच में एक वैल्यू ले लो जीरो, और इनके बीच में वैल्यू ले लो टू। इनको किस में रखोगे, एफ डैश एक्स में। चलो माइनस टू रखते हैं इसमें, माइनस टू रखोगे तो कितना मिलेगा, three into four minus three, positive मिला, पॉजिटिव लिख लिया। जीरो रखते हैं, जीरो यहाँ पे रखोगे तो नेगेटिव मिलेगा, नेगेटिव मिल गया। टू रखते हैं, टू यहाँ पे रखोगे तो पॉजिटिव मिलेगा, तो पॉजिटिव। अब देखो माइनस वन के लिए देखो प्लस से माइनस हो रहा है, क्या हो रहा है आपको, प्लस से माइनस हो रहा है, तो क्या मिलेगा आपको, मैक्सिमम मिलेगा, इस पॉइंट पे मैक्सिमम मिलेगा। अब यहाँ पे देखो वन के लिए, देखो वन के लिए क्या है, माइनस से प्लस हो रहा है, तो यहाँ पे क्या मिलेगा आपको, मिनिमा। तो जो x इक्वल माइनस वन वाला पॉइंट है वो पॉइंट ऑफ मैक्सिमा है, और x इक्वल वन वाला जो पॉइंट है वो पॉइंट ऑफ मिनिमा है। ओके, अब x इक्वल माइनस वन को फंक्शन में रखोगे तो मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी, x इक्वल वन को फंक्शन में रखोगे तो मिनिमम वैल्यू मिलेगी। तो मैक्सिमम वैल्यू कितनी हो गई आपकी, फंक्शन में रखो माइनस वन के लिए, तो माइनस वन का क्यूब और minus three into minus one, ये आपको मिल गई माइनस वन और प्लस थ्री, टू वैल्यू मिल गई। और मिनिमम वैल्यू कितनी मिल जाएगी, वन रखते हैं तो, तो one minus three minus two, तो ये जो आपका फंक्शन है वो माइनस टू से टू में वेरी करेगा। मिनिमम वैल्यू माइनस टू होगी, मैक्सिमम वैल्यू टू होगी। ओके, तो इसी का थर्ड पार्ट देखते हैं। थर्ड पार्ट क्या है, h x equal sine x plus cos x, और ये जरूरी चीज़ है, जीरो से पाई बाई टू में वेरी करता है। अब देखो क्वेश्चन नंबर थ्री है, h x equal sine x plus cos x, और एक्स की वैल्यू कहाँ से कहाँ तक है, सॉरी जीरो से लेके पाई बाई टू पर है। अब देखो क्या करोगे, first derivative test, h dash x equal कितना हो जाएगा, साइन एक्स का हो गया आपके पास कॉस एक्स, कॉस एक्स का हो गया माइनस साइन एक्स, इसको क्या रखोगे आप, जीरो रखोगे, तो h dash x equal zero रखूंगा तो cos x minus sine x equal zero हो गया, तो cos x equal sine x हो गया। या तो आप इस तरह से देख सकते हो कॉस और साइन कहाँ पे दोनों सेम होते हैं, पाई बाई फोर पे, फोर्टी फाइव डिग्री पे दोनों वन बाई टू और वन बाई टू होता है। या फिर ऐसे कर लो, डिवाइड कर लो इसको, तो टेन एक्स हो जाएगा, टेन एक्स इक्वल वन, तो टेन एक्स इक्वल वन को टेन में क्या लिख सकते हो, tan pi by four, forty five degree या पाई बाई फोर, टेन से टेन कट गया तो एक्स की वैल्यू कितनी मिली, पाई बाई फोर। तो पाई बाई फोर आपका क्या है, टर्निंग पॉइंट है। ओके, अब पाई बाई फोर, अब उसका एक बार डबल डिफ्रेंसिएशन से करते हैं, उसका डबल डिफ्रेंसिएशन करो एच डैश एक्स का, तो ये देखो, ओके डबल डिफ्रेंसिएशन, हाँ कॉस एक्स का हो गया माइनस साइन एक्स और साइन एक्स का साइन एक्स ही रहेगा, और सॉरी कॉस एक्स हो जाएगा। अब देख बन गया, माइनस अगर बाहर ले लूँ मैं तो sine x plus cos x हो जाएगा। अब देखो पाई बाई फोर पे एच डबल डैश एक्स की वैल्यू चेक करते हैं, क्योंकि क्रिटिकल पॉइंट है, इस पे एच डबल डैश एक्स की वैल्यू चेक करते हैं, तो यहाँ पे पाई बाई फोर रखो तो ये पॉजिटिव और ये भी पॉजिटिव देगा, दोनों पॉजिटिव लेकिन आगे लगा नेगेटिव, तो h double dash x pi by four पे कितना हो जाएगा, less than zero, less than zero हो गया, तो ये क्या हो गया, point of maxima, point of maxima हो गया pi by four, pi by four क्या हो गया, पॉइंट ऑफ मैक्सिमा। तो पॉइंट ऑफ मैक्सिमा पे जो वैल्यू देगा फंक्शन वो मैक्सिमम वैल्यू होगी, तो एच पाई बाई फोर कितना मिल जाएगा आपको, sine pi by four plus cos pi by four. तो ये आपकी वैल्यू कितनी मिली, one by root two plus one by root two, तो ये हो गई टू बाई रूट टू, और ये दोनों कट गए, रूट टू आ गया आपस में। आई बात समझ में। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर बहुत अच्छा सवाल है, आप अच्छे से ध्यान से देखिए। F x equal sine x minus cos x, zero से टू पाई में वेरी हो रहा है। देखो यहाँ पे जीरो से पाई बाई टू था तो, तो कोई दिक्कत नहीं थी क्योंकि साइन और कॉस दोनों पॉजिटिव है, लेकिन जीरो से टू पाई में ही वेरी करता जाएगा, उसके हिसाब से हम देखते हैं। हमें क्या दिया है, फोर्थ क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एक, एक मिनट, क्वेश्चन नंबर फोर क्या है, आपका फंक्शन दिया है sine x minus cos x minus cos x और आपको जीरो से टू पाई, जीरो से टू पाई में आपको एक्स की वैल्यू दी है। क्या करना है आपको, वही एफ डैश एक्स करोगे। चलो एफ डैश एक्स करते हो तो आपको क्या मिलेगा, साइन एक्स का हो गया कॉस एक्स और इस कॉस एक्स का माइनस हो जाएगा साइन एक्स और माइनस और माइनस प्लस हो गया तो प्लस साइन एक्स हो गया। अब क्या करोगे, इसको जीरो रखोगे, एफ डैश एक्स को जीरो करोगे। चलो करते हैं, तो cos x plus sine x equal zero हो गया, तो sine x equal minus cos x हो गया। आपको पता होगा कि कॉस को साइन में चेंज करने, देखो यहाँ पे है साइन, यहाँ पे कॉस, तो दोनों में कंपेयर नहीं हो सकता, तो इसको भी साइन बनाना पड़ेगा या फिर इसको कॉस बनाओ। तो अगर मैं इसको साइन बनाता हूँ तो साइन एक्स इक्वल ये कितना हो जाएगा, साइन। अब देखो कॉस फोर्थ क्वाड्रेंट में फर्स्ट और फोर्थ में, फर्स्ट और फोर्थ में पॉजिटिव होता है, लेकिन साइन फर्स्ट और सेकंड में पॉजिटिव होता है, तो नेगेटिव किस वैल्यू पे दोनों देखा, कॉस भी नेगेटिव कहाँ पे होगा और साइन भी नेगेटिव कहाँ पे होगा, क्वाड्रेंट थर्ड पे। और थर्ड क्वाड्रेंट को कैसे हम लिखते हैं, three pi by two minus x, ये टू सेवेंटी होता है, टू सेवेंटी माइनस एक्स, तो sine two seventy minus x क्या हो जाता है, माइनस कॉस एक्स। अच्छा यहाँ पे पूछने वाला पूछ सकते हैं सर पाई प्लस एक्स भी तो लिख सकते थे, वो भी तो नेगेटिव होता, लेकिन अगर साइन पाई प्लस एक्स करते हैं तो आपको पता है कि हॉरिजॉन्टल जो लाइन होती है इसके आजू बाजू साइन का साइन ही रहता है, कॉस का कॉस ही रहता है, ठीक है, तो साइन का कॉस नहीं बदल पाएगा। लेकिन जो वाई एक्सेस है, क्योंकि three pi by two y axis पे आता है, तो वाई एक्सेस के आजू बाजू प्लस माइनस करोगे तो साइन का कॉस बदल जाएगा, इसलिए sine three pi by two minus x हमने लिया क्योंकि ये माइनस कॉस एक्स होता है। अगर यहाँ पे पाई पाई प्लस एक्स लेता तो वो साइन माइनस साइन एक्स होता, माइनस कॉस एक्स नहीं होता, ठीक है, ये बात ध्यान रखना, इसी वजह से ये लेने का मेरा कारण है। तो यहाँ पे x equal three pi by two minus x आ गया, ओके, वैल्यू क्या मिली, हाँ अब देखो यहाँ पे ध्यान देना, अगर आप एक ही वैल्यू लेते हो, एक ही वैल्यू लेते हो तो ये देखो हमें जीरो से टू पाई में जाना है, तो जीरो से टू पाई में हो सकता है ना एक से ज़्यादा वैल्यू आए, तो यहाँ पे हम जनरल वैल्यू लेते हैं। क्या जनरल वैल्यू आएगी, ये वैल्यू ना लेके हम आगे लेते हैं। देखो एक्स, ये इन दोनों से कंपेयर करते हैं, x equal x equal n pi plus minus one की power n three pi by two minus x, okay, ये है इसकी जनरल वैल्यू। अब आप एन की वैल्यू बदलते जाओगे, जीरो रखोगे, वन रखोगे, टू रखोगे, जीरो से टू पाई में जो वैल्यू आएगी वो हम ले लेंगे। तो सबसे पहले एन इक्वल जीरो रखते हैं, अगर एन इक्वल जीरो रखा तो ये क्या बन जाएगा, x equal zero plus minus one की पावर जीरो कितना हुआ वन, तो three pi by two minus x, तो ये क्या बना x equal three pi by two minus minus x, ये एक्स इस तरफ आ गया तो two x equal three pi by two, तो एक्स यहाँ से कितना मिला थ्री पाई बाई फोर। क्या three pi by two four zero से टू पाई में है? हाँ है, तो ये वैल्यू हमारी ले लेंगे। अब एन इक्वल वन रख के देखते हैं, एन इक्वल वन रखते हैं तो यहाँ से ध्यान से देखो, तो ये क्या बन जाएगा x equal pi plus minus one की पावर वन और three pi by two minus x. अब देखो ये माइनस अंदर मल्टीप्लाई करो तो पाई ये माइनस हो गया तो minus three pi by two और ये माइनस माइनस प्लस एक्स। अब देखो ये एक्स और ये एक्स तो कट गया, जब एक्स की वैल्यू ही नहीं बची तो एक्स निकालोगे क्या, तो ये केस हम नहीं लेंगे क्योंकि यहाँ पे एक्स की वैल्यू नहीं मिल रही है, एक्स ही नहीं मिल रहा है एक्चुअली, ठीक है। अब एन इक्वल टू देखते हैं, एन इक्वल टू रखते हैं तो एक्स इक्वल यहाँ पे टू रखेंगे एन की जगह, two pi plus minus one की power two three pi by two minus x. देखो माइनस वन का स्क्वायर पॉजिटिव ही होगा, प्लस होगा। अब देखो ये बन गया x equal to pi plus three pi by two minus x, ये माइनस एक्स इस तरफ आएगा तो two x equal two pi plus three pi by two, इनका एलसीएम ले लो तो ये बन गया four pi, four pi plus three pi कितना हुआ seven pi by two. Okay, seven pi by two हो गया तो एक्स कितना आ गया सेवन पाई बाई फोर। क्या seven pi by four zero से टू पाई में आता है? हाँ, जीरो से टू पाई में आता है, ये आता है तो ये ले लेंगे। अब देखो एन इक्वल थ्री रखोगे, एन इक्वल फोर रखोगे तो वो टू पाई से बाहर चला जाएगा, तो हमको यहीं तक लेना है। तो हमें दो पॉइंट मिले क्रिटिकल पॉइंट, एक तो मिला x equal three pi by four, एक मिला x equal seven pi by four. ये तो मिला, अभी क्रिटिकल पॉइंट मिले हैं। अब देखते हैं इसका डबल डैश एक्स फाइंड करते हैं, एफ डबल डैश एक्स। अभी तक हमें ये नहीं पता कि इस पे मैक्सिमा मिलेगा या मिनिमा, या इस पे मैक्सिमा या मिनिमा मिलेगा। वो कैसे डिसाइड करेंगे? एफ डैश एक्स से, एफ डबल डैश एक्स से। तो देखो एफ डैश एक्स ये था, इसका डबल डैश एक्स क्या हो जाएगा minus sine x plus cos x, तो ये बन गया minus sine x plus cos x. Okay, अब इस पे वैल्यू चेक करते हैं, थ्री पाई बाई फोर रखते हैं, f double dash x three pi by four रखते हैं, equal minus sine three pi by four plus cos three pi by four. Okay, अब देखो इनमें रखोगे तो थ्री पाई बाई फोर पहले देखते हैं कितना होता है, three pi by four one eighty divide by pi, ये बन गया सोलह, forty five, forty five into three कितना बन गया आपका one thirty five, one thirty five degree. Sine में वन थर्टी फाइव डिग्री मतलब सेकंड क्वाड्रेंट, साइन सेकंड में पॉजिटिव होता है लेकिन यहाँ पे नेगेटिव लगा इसलिए नेगेटिव। ओके, यहाँ पे देखते हैं कॉस, कॉस सेकंड क्वाड्रेंट में क्या होता है नेगेटिव, और नेगेटिव और नेगेटिव दोनों मिलके क्या बन गया नेगेटिव, क्योंकि यहाँ पे भी नेगेटिव है नेगेटिव, ये दोनों जब आपस में क्या कर प्लस होंगे तो क्या बन जाएगा नेगेटिव, तो ये लेस देन जीरो आ गया। तो थ्री पाई बाई फोर पे आपकी वैल्यू क्या मिली f double dash x less than zero. तो आपको पता है अगर f double dash x less than zero है अब f double dash x less than zero है तो वहाँ पे क्या मिलेगा, मैक्सिमा। ओके, इसी तरह हमें चेक करना है f double dash x seven pi by four पे, दूसरा पॉइंट भी तो है, उसको भी चेक करना है। तो चेक करते चलो, तो minus sine seven pi by four plus cos seven pi by four. अब देखो सेवन पाई बाई फोर कितना होता है, यहाँ पे सॉल्व करते हैं, seven pi by four into one eighty divide by pi, pi से पाई कट गया, ये बन गया आपका फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव और सेवन को मल्टीप्लाई करो, ओके, तो ये बन गया ट्वेंटी एट और thirty one, three fifteen. Three fifteen कौन से क्वाड्रेंट में आता है, फोर्थ क्वाड्रेंट में। कौन से क्वाड्रेंट में, फोर्थ क्वाड्रेंट में, क्योंकि देखो ये जीरो, ये नब्बे, ये एक सौ अस्सी, ये दो सौ सत्तर और ये इसमें आएगा थ्री सिक्सटी से लेके टू सेवेंटी के बीच में इसमें आएगा, तो यहाँ पे थ्री वन फाइव यहाँ पे कहीं पे आएगा। अब देखो फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस क्या होता है, पॉजिटिव, साइन क्या होता है, नेगेटिव। अब देखो डिसाइड कौन करेगा, अगर पॉजिटिव और नेगेटिव कौन डिसाइड करेगा, अगर ये बड़ा हो गया ये छोटा हो गया तो, तो पॉजिटिव आएगा, ये बड़ा हो गया ये छोटा हो गया तो क्या आ जाएगा, नेगेटिव। तो हमें उसको सॉल्व करते हैं पहले। अब देखते हैं, यहाँ पे मैं इसको पीछे लिख लेता हूँ, ठीक है। देखो हमने क्या किया, f double dash x find किया, minus sine x plus cos x, उसके बाद थ्री पाई बाई फोर, क्योंकि दो क्रिटिकल पॉइंट मिले, पहला रखा तो हमें ये नेगेटिव नेगेटिव मिला तो ये ओवरऑल नेगेटिव हो गया तो मैक्सिमा हो गया, ठीक है। अब क्या किया हमने, एफ डबल डैश एक्स अगर लेस देन जीरो आता है तो मैक्सिमा आता है पॉइंट, ये पॉइंट ऑफ मैक्सिमा हो गया, ठीक है। अब हम दूसरा क्रिटिकल पॉइंट पे फाइंड करते हैं तो हमें ये मिला, ठीक है। इसको मैं पीछे लिख लेता हूँ, f double dash seven pi by four equal minus sine minus sine seven pi by four plus cos seven pi by four. अब समझो सेवन पाई बाई फोर कितना होता है, अगर मैं उसको ब्रेक करूँ तो कितना होगा, pi plus three pi by four होगा, क्योंकि देखो एलसीएम लोगे तो सेवन पाई बाई फोर। तो देखो ये हो गया minus sine pi plus three pi by four plus cos pi plus three pi by four, ठीक है। अब समझो ये तो माइनस है ही आगे, साइन पाई प्लस थीटा कितना होता है, साइन पाई प्लस थीटा कितना होता है, माइनस साइन थीटा, क्योंकि ये थर्ड क्वाड्रेंट में चला गया, तो ये हो गया माइनस साइन थीटा, तो minus sine three pi by four. इसकी बात करते हैं, कॉस पाई प्लस थीटा कितना होता है, ये भी थर्ड क्वाड्रेंट में, ये भी माइनस हो जाएगा, तो minus cos three pi by four हो गया। अब देखो यहाँ पे तो माइनस माइनस मल्टीप्लाई हो गया, प्लस हो गया sine three pi by four, और यहाँ पे क्या हो गया minus cos three pi by four. अब देखो डिसाइड करते हैं थ्री पाई बाई फोर कितना होता है, अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा था थ्री पाई बाई फोर कितना होता है, वन थर्टी फाइव डिग्री होता है। ओके, ये कितना होता है, ओ वन थर्टी फाइव डिग्री होता है। One thirty five degree, one thirty five degree कौन से क्वाड्रेंट में आता है, one thirty five degree second quadrant में। सेकंड में ये पॉजिटिव होता है, ये नेगेटिव होता है, तो ये ओवरऑल कितना हो गया, greater than equal sorry greater than zero. तो आपका f double dash seven pi by four कितना आ गया, ग्रेटर देन जीरो। तो ये क्या हो गया, पॉइंट ऑफ मिनिमा।
ठीक है। तो अब आप जब फंक्शन में सेवन पाई बाई फोर रखोगे तो आपको मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी, और फंक्शन में थ्री पाई बाई फोर रखोगे तो आपको मैक्सिमम सॉरी मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी, यहाँ पे मिनिमम वैल्यू मिलेगी। आई बात समझ में? तो आप फंक्शन में एक एक करके रख देना तो आपको दोनों वैल्यू मिल जाएगी। तो ये बहुत अच्छा सवाल है, इसमें हमने बहुत सारी चीज़ें चेक की, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो, हो गए होंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आगे देखते हैं, fifth number, f x equal x cube minus six x square plus nine x plus fifteen, ठीक है। फिफ्थ नंबर है, फिफ्थ नंबर क्या है, f x equal x cube minus six x square plus nine x plus fifteen. आपको एफ डैश एक्स करना है, क्या बन जाएगा, three x square minus twelve x plus nine, इसको जीरो रखो, three x square minus twelve x plus nine equal zero रखोगे, क्योंकि f dash x equal zero रखना ना मैं क्रिटिकल पॉइंट के लिए। इसको जब जीरो रखोगे तो थ्री कॉमन लेके उड़ गया देखो, तो x square minus four x plus three equal zero बचा। इसको क्या बनाओगे आप, एक्स माइनस वन और x minus three, okay break हो गया। तो यहाँ से आपको दो वैल्यू मिली, एक्स इक्वल वन मिली और एक्स इक्वल थ्री मिली, दो क्रिटिकल पॉइंट मिले। अब हमें नहीं पता मैक्सिमा कौन सा है मिनिमा कौन सा है, तो उसको डबल डिफ्रेंसिएशन करो। डबल डिफ्रेंसिएशन करोगे तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, six x minus twelve, six x minus twelve मिला। अब उसको डबल डिफ्रेंसिएशन में वन रखो, वन रखोगे तो ये नेगेटिव मिलेगा, लेस देन जीरो, और f double dash x three रखोगे तो ये ग्रेटर देन जीरो मिलेगा। तो f double dash less than zero मतलब मैक्सिमम मिलेगा, ग्रेटर देन जीरो मतलब मिनिमा। तो आपका जो वन पॉइंट है वो मैक्सिमा पॉइंट है, पॉइंट ऑफ मैक्सिमा, और जो थ्री पॉइंट है वो पॉइंट ऑफ मिनिमा है। क्या है, पॉइंट ऑफ मिनिमा। अब एफ को, एफ में जब वन रखोगे तो आपको क्या मिलेगा, एफ में वन रखोगे तो आपको मैक्सिमम वैल्यू मिलेगी। कितनी मिलेगी, one cube minus six into one का square plus nine into one plus fifteen, ये आपकी मैक्सिमम वैल्यू। और मिनिमम वैल्यू कब मिलेगी, जब थ्री रखोगे तो three cube minus six three square plus nine three plus fifteen, okay. तो आपको इस तरह से मैक्सिमम पॉइंट, मिनिमम पॉइंट और मैक्सिमम वैल्यू और मिनिमम वैल्यू मिल जाएगी। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है, g x equal x by two plus two by x, okay. तो आपको देखो क्या करना है, उसको डिफ्रेंसिएशन करना है, जी डैश एक्स करना है। जी डैश एक्स हो जाएगा वन बाई टू, एक्स का वन हो गया, टू है ही कॉन्स्टेंट। देखो मैंने बताया था टू, वन बाई एक्स का क्या होता है, minus one upon x square, तो ये minus two upon x square हो गया डिफ्रेंसिएशन। अब क्या करोगे, इसको जीरो रखोगे, g dash x equal zero रखो, राइट। उससे पहले मैं यहाँ पे एलसीएम ले लेता हूँ, x square minus four divide by two x square. Okay, तो x square minus four divide by two x square zero हो गया, तो ये तो जीरो में चला गया। क्या बचा आपके पास, x square minus four equal zero, तो एक्स स्क्वायर इक्वल फोर, तो एक्स आ गया प्लस माइनस टू, दो क्रिटिकल पॉइंट मिल गए। अब देखो यहाँ पे देखो एक्स इक्वल टू मिला, एक्स इक्वल माइनस टू मिला। अब अगर आपने ध्यान से क्वेश्चन नहीं पढ़ा तो यहाँ पे बड़ी गलती कर दोगे। एक्स इक्वल माइनस टू भी है, एक्स इक्वल टू भी है, लेकिन क्वेश्चन में कंडीशन दी है कि आपको एक्स ग्रेटर देन जीरो लेना है, तो ये यहाँ से ही हट गया, इसको आगे नहीं ले जाएंगे। तो आपको क्रिटिकल पॉइंट क्या मिला, एक्स इक्वल टू। आई बात समझ में? ये, ये हमको देखने वाली चीज़ थी। अब क्या करोगे, x equal to minus infinite से इन्फाइनाइट। अब देखो ऐसे ना करके इसको इस तरह से करो कि इसको डबल डिफ्रेंसिएशन कर दो, g dash x double dash x कर दो। जी डबल डैश एक्स कितना हो जाएगा, वन बाई टू का तो हो गया जीरो माइनस, और इसका क्या हो जाएगा, second d by d x of two minus two d by d x of x square divide by x की पावर फोर। तो ये आपके पास बन गया, ये तो जीरो हो गया, माइनस माइनस प्लस हो गया, और फोर एक्स, तो four x divide by x की पावर फोर बन गया आपके पास। एक्स एक्स कट गया, ये बन गया four upon x cube, right. Four upon x cube बना जी डबल डैश एक्स। इसमें हम जब टू की वैल्यू रखोगे तो आपको क्या मिलेगा, g double dash x two क्या मिलेगा, ग्रेटर देन जीरो मिलेगा, पॉजिटिव वैल्यू मिलेगी। तो ग्रेटर देन जीरो तो यहाँ पे आपको वैल्यू क्या मिलेगी, मिनिमा, पॉइंट ऑफ मिनिमा मिलेगा। तो मिनिमम वैल्यू कैसे मिलेगी, तो आपके पास एक्स इक्वल टू क्या मिला, पॉइंट ऑफ मिनिमा, और जब आप जी फंक्शन में टू रखोगे तो आपको मिनिमम वैल्यू मिलेगी। तो two by two plus two by two, ये कट के कितना आया टू, तो आपको मिनिमम वैल्यू कितनी मिली टू, और पॉइंट ऑफ मिनिमा भी क्या मिला टू। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सॉरी ये क्वेश्चन नंबर सिक्स था अभी, ये जो अभी अभी किया है मैं से क्वेश्चन नंबर सिक्स था। क्वेश्चन नंबर सेवन करते हैं, g x equal one upon x square plus two. Okay, question number seven है, सॉरी सेवन्थ है, g x equal one upon x square plus two. क्या करना है, उसको डिफ्रेंसिएशन करोगे, g double dash equal second as it is d by d x of first, first का करोगे जीरो हो जाएगा, minus first as it is, second का करोगे तो टू एक्स हो जाएगा, divide by x square plus two का whole square. Okay, g dash x equal कितना आ गया, minus two x upon x square plus two का होल स्क्वायर। इसको जीरो रखोगे, जी डैश एक्स को जीरो रखो, minus two x upon x square plus two का स्क्वायर इक्वल जीरो हो गया, ये इसमें चला गया, तो एक्स आपको क्या मिला टू, सॉरी जीरो, एक्स क्या मिला जीरो, जीरो आपको टर्निंग पॉइंट मिला। अब उसका डबल डिफ्रेंसिएशन करो, राइट। या फिर आप इस तरह से कर सकते हो, जीरो है, ये माइनस इन्फिनिटी से इन्फिनिटी है, जीरो के लेफ्ट में देखो नेगेटिव है और राइट में पॉजिटिव है, तो कोई भी एक नेगेटिव वैल्यू ले लो माइनस वन और इस तरफ ले लो plus one. Minus one g dash x में रखो, जी डैश एक्स क्या है आपका ये, इसमें माइनस वन रखो तो ये क्या हो जाएगा, माइनस और माइनस प्लस हो गया, और ये तो ओवरऑल प्लस ही होगा क्योंकि स्क्वायर है। तो जी डैश एक्स, यहाँ पे जी डैश एक्स क्या मिलेगा, ग्रेटर देन जीरो, तो यहाँ पे आ गया प्लस। अब वन रखो, वन यहाँ पे रखोगे तो नेगेटिव के माइनस की वजह से नेगेटिव वैल्यू दे देगा, नेगेटिव। अब देखो ये प्लस से माइनस में जा रहा है, किस में जा रहा है, प्लस से माइनस, तो प्लस से माइनस में जाता है तो वहाँ पे आपको क्या मिलता है, देखो ये प्लस की लाइन थीटा लेस देन 90, ये माइनस की लाइन थीटा ग्रेटर देन 90, तो यहाँ पे आपको मिला मैक्सिमा मिलेगा। तो ये जो x इक्वल जीरो है वो कौन सा है, point of maxima, point of maxima. और जब उसको फंक्शन में रखोगे जी ऑफ जीरो तो one upon zero square plus two, तो आपके पास वन बाई टू क्या आएगी, maximum value. Okay, question number seven देखते हैं, five six sorry eight, question number eight है f x equal x under root one minus x zero से वन। ये आप खुद ट्राई करना, मैं आपको थोड़ा हिंट दे देता हूँ। मैं एक चीज़ लिख के लाया हूँ कि इसका जब आप डिफ्रेंशिएशन करोगे एफ डैश एक्स, तो वो आपके पास आएगा two minus three x divide by two under root one minus x. Okay, इसको डिफ्रेंशिएशन करोगे तो ये आएगा। अब इसको जब आप जीरो रखोगे, f dash x equal zero रखोगे, तो यहाँ से आपको क्या मिलेगा, two minus three x divide by two under root one minus x equal zero रखोगे, ये इसमें चला गया, तो यहाँ से two minus three x equal zero, तो थ्री एक्स इक्वल टू, तो एक्स आपको मिल गया टू बाई थ्री। ठीक है, इसका डिफ्रेंशिएशन आप कर देना फर्स्ट सेकंड से, ठीक है, इसमें टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। अब उसका जब डबल डिफ्रेंशिएशन करोगे तो वो भी मैं लिख के लाया हूँ आपके लिए। ये आएगा आपका three x minus four divide by four one minus x की पावर थ्री बाई टू, ये आया एफ डबल डैश एक्स। ये आपका क्रिटिकल पॉइंट है। अब आप उस क्रिटिकल पॉइंट को इसमें रखो, जब आपको क्रिटिकल पॉइंट को टू बाई थ्री को इसमें रखोगे तो आपको लेस देन जीरो मिलेगा। क्या मिलेगा, लेस देन जीरो। तो ये जो टू बाई थ्री है वो आपको क्या है, point of max maxima, point of maxima, क्योंकि लेस देन जीरो आया है, पॉइंट ऑफ मैक्सिमा। और आपको एफ ऑफ टू बाई जो थ्री मिलेगा वो क्या मिलेगा, मैक्सिमम वैल्यू। कितनी मिलेगी, फंक्शन में रखो, देखो two by three under root one minus two by three, तो देखो टू बाई थ्री हो गई, ये एलसीएम ले लो, थ्री माइनस टू कितना हो गया, वन, वन बाई थ्री, तो ये आपका आ गया two upon three root three, तो ये आपकी आ गई maximum value. Okay, question number four पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है prove that the following function do not have maximum और मिनिमम वैल्यू। देखो मैक्सिमम और मिनिमम कब नहीं मिलेगा, या तो आपको क्या कब नहीं मिलेगा मैं आपको बता देता हूँ, या तो आपके क्रिटिकल पॉइंट नहीं मिलेंगे तब हम मैक्सिमा मिनिमा फाइंड नहीं कर पाएंगे, या फिर हम क्या करेंगे, अगर वो फंक्शन प्लस से प्लस में ही रहता है और माइनस से माइनस में ही रहता है क्रिटिकल पॉइंट में, तब जाके हमको मैक्सिमा मिनिमा नहीं मिलेगा। तो हम एक एक देख लेते हैं। पहला देखते हैं एफ एक्स इक्वल ई की पावर एक्स है, उसको डिफ्रेंसिएशन करते हो, एफ डैश एक्स करोगे तो वही आएगा ई की पावर एक्स। अब देखो ई की पावर एक्स, इसको जीरो रखो, चलो f dash x equal zero रखो, ई की पावर एक्स इक्वल जीरो। क्या ई की पावर एक्स कभी जीरो हो सकता है? ई की पावर एक्स में कुछ भी वैल्यू रख दो एक्स की, कभी भी आपको जीरो नहीं रहेगा। इवन आप जीरो रख दोगे तो भी वन बन जाएगा। तो ये कभी पॉसिबल ही नहीं होगा, ये नॉट पॉसिबल है। तो जब हम फंक्शन मतलब जो एफ डैश एक्स जीरो ही नहीं आ रहा है तो क्रिटिकल पॉइंट नहीं मिलेंगे, क्रिटिकल पॉइंट नहीं मिले तो हम मैक्सिमा मिनिमा नहीं बता पाएंगे। तो यहाँ से लिखना है कि आपको नो मैक्सिमा नो मिनिमा मिलेगा, राइट। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं, जी एक्स। सेकंड है g x equal log x. क्या है? G x equal log x. अब देखो जी डैश एक्स करो, जी डैश एक्स कितना मिलेगा? One upon x. चलो हमें क्रिटिकल पॉइंट निकालना है तो जी डैश एक्स को कितना करना पड़ेगा? जीरो। चलो one upon x equal zero, तो वन इक्वल कितना हो गया? जीरो। क्या कभी वन इक्वल जीरो पॉसिबल है? Not possible. तो यहाँ तो ये चीज़ पॉसिबल ही नहीं हो पा रही है, तो आगे क्या निकाले, राइट। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, एच एक्स इक्वल दिस, तो h x equal x cube plus x square plus x plus one, तो एच डैश एक्स कितना हो गया? Three x square plus two x plus one. अब देखो यहाँ पे ध्यान से दो, टेंथ का कॉन्सेप्ट यहाँ पे मैं बताता हूँ आपको। A x square plus b x plus c, quadratic equation को इस तरह से लिख सकते हो। और आपने सुना होगा अगर रियल रूट चाहिए तो इसका d greater than equal equal to zero होना चाहिए रियल रूट के लिए। लेकिन डी क्या होता है? B square minus four A c, ये greater than equal to zero होना चाहिए। अगर ग्रेटर देन जीरो है तो आपको रियल रूट तो मिलेंगे लेकिन अलग अलग डिस्टिंक्ट मिलेंगे, अलग अलग मिलेंगे। अगर डी इक्वल जीरो है तो आपको क्या मिलेगा? आपको इक्वल रूट मिलेंगे, लेकिन मिलेंगे ज़रूर। अगर डी लेस देन जीरो आ गया तो आपको इमेजनरी रूट मिलेंगे, ठीक है, और इमेजनरी रूट नहीं होंगे तो हमें क्या मिलेगा? अगर डी लेस देन जीरो आ गया यहाँ पे तो हम क्या बोलेंगे कि इसके कोई रियल रूट पॉसिबल नहीं है। जब x की वैल्यू रियल पॉसिबल ही नहीं है तो हम आगे क्या फाइंड करेंगे? तो ठीक है, तो इसका d निकालते हैं। यहाँ पे a है थ्री, b है टू और c है वन, तो इसका b square minus four a c करते हैं। बी स्क्वायर मतलब टू का square minus four into three into one, ये क्या four minus twelve less than zero आया। जब डी लेस देन जीरो आया तो नो रियल रूट, क्या लिखोगे? नो रियल रूट। तो नो रियल रूट मतलब एक्स की वैल्यू रियल पॉसिबल ही नहीं है, तो हम उसकी मैक्सिमा मिनिमा क्या फाइंड करें, राइट। तो इस तरह से यहाँ पे भी आप लिख सकते हो कि इसके मैक्सिमा और minima not possible. Question number five देखते हैं।
क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है फाइंड द एब्सोल्यूट मैक्सिमा और एब्सोल्यूट मिनिमम। देखो इसने यहाँ पे बोल रखा है एब्सोल्यूट मैक्सिमा एब्सोल्यूट मिनिमा, तो हमको क्या निकालना है, एब्सोल्यूट मैक्सिमा और एब्सोल्यूट मिनिमा। और यहाँ पे मैंने एक चीज़ बताई थी, देखो यहाँ पे सारे इंटरवल दिए हुए और सारे इंटरवल क्लोज्ड है, देख लो। तो मैंने एक चीज़ बताई थी आपको, अगर एब्सोल्यूट मैक्सिमा एब्सोल्यूट मिनिमा निकालना है तो पहले उसके क्रिटिकल पॉइंट फाइंड करो और उसके क्लोज इंटरवल देखो, ठीक है, ए और बी। सीपी मिल गया आपको, क्रिटिकल पॉइंट मिल गया, समझो यहाँ पे एक्स मिल गया क्रिटिकल पॉइंट, तो आपको आगे कुछ नहीं करना, सबसे सिंपल यही है, आपको फंक्शन में एक्स रखो, फंक्शन में ए रखो, फंक्शन में बी रखो, ठीक है। यहाँ पे एक से ज़्यादा भी मिल सकते हैं क्रिटिकल पॉइंट। इसमें जो सबसे बड़ी वैल्यू आती है वो आपको एब्सोल्यूट मैक्सिमा, सबसे छोटी आती है वो एब्सोल्यूट मिनिमा। यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। तो क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं, F x equal x cube और आपको एक्स की वैल्यू माइनस टू से टू दी है। तो आपको देखो स्टेप्स क्या फॉलो करने हैं, पहले आप एफ डैश एक्स करो, ये आ गया three x square. F dash x को जीरो रखो क्रिटिकल पॉइंट के लिए, तो थ्री एक्स स्क्वायर अगर जीरो रखोगे तो एक्स की वैल्यू मिल गई आपको जीरो। अब क्या बोलो, देखो एक्स इक्वल जीरो रखा, एक पॉइंट तो मिला क्रिटिकल पॉइंट, और दो पॉइंट क्या है हमारे कॉर्नर वैल्यू जो हमें इंटरवल से मिलेंगे। तो आपको फंक्शन की वैल्यू चेक करनी है जीरो पे, फंक्शन की वैल्यू चेक करनी है माइनस टू पे, और फंक्शन की वैल्यू चेक करनी है टू पे। तो फंक्शन की वैल्यू जीरो जीरो रखो यहाँ पे तो जीरो बन जाएगा, माइनस टू रखोगे तो माइनस एट बन जाएगा, और टू रखोगे तो एट बन जाएगा। अब देखो यहाँ पे सबसे कम क्या है, माइनस टू, तो ये हो गया mean absolute minima, absolute minimum value, और ये क्या बन गया एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू। देखो ये तो है वैल्यूज। अब एब्सोल्यूट मिनिमम पॉइंट कौन सा है, minus two, absolute maximum point कौन सा है, टू। आई बात समझ में? तो एब्सोल्यूट मैक्सिमम और एब्सोल्यूट मिनिमा सबसे सिंपल है। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, F x equal sine x plus cos x, और आपको एक्स कितना दिया जीरो से पाई में। देखो करना क्या है, एफ डैश एक्स करेंगे, आपको क्या मिला, साइन एक्स का हो गया कॉस एक्स, कॉस का हो गया माइनस साइन एक्स। अब उसको क्या रखोगे जीरो, तो cos x minus sine x equal zero हो गया। तो ये एक तरफ जाएंगे तो टेन एक्स कितना हो गया, वन हो जाएगा टेन एक्स, तो एक्स कितना हो गया पाई बाई फोर। ये एक क्रिटिकल पॉइंट मिला, ठीक है। उसके बाद ये जीरो और ये पाई। यहाँ पे देखो, यहाँ पे हमने जनरल सॉल्यूशन क्यों नहीं लिया, क्योंकि जीरो से पाई में ही है, राइट। अब देखो जीरो से पाई बाई फोर लिया, अब देखो f of pi by four रखो, एफ ऑफ जीरो रखो और एफ ऑफ पाई रखो, इन तीनों पे वैल्यू चेक करो। ये सबसे सिंपल है, आपको क्या करना है, क्रिटिकल पॉइंट निकाल दिया और क्रिटिकल पॉइंट और कॉर्नर पे वैल्यू चेक कर लो, जो सबसे बड़ी है वो एब्सोल्यूट मैक्सिमा, जो सबसे छोटी वो एब्सोल्यूट मिनिमा, ओके। तो f of pi by four, तो इसमें पाई बाई फोर रखो तो one by root two, one by root two, one by root two plus one by root two, तो ये हो गया टू बाई रूट टू, आ गया root two. F of zero रखो, साइन में जीरो जीरो, कॉस में जीरो वन हो गया।
एफ ऑफ पाई रखो, साइन में पाई रखोगे तो जीरो, कॉस में पाई रखोगे तो माइनस वन, तो माइनस वन। तो यहाँ से आपको ये मिनिमम मिला, minimum value, absolute minimum value. और ये देखो रूट टू कितना होता है, वन पॉइंट फोर के समथिंग होता है, वन पॉइंट फोर होता है। तो ये एब्सोल्यूट मैक्सिमा वैल्यू, और किस पॉइंट पे मिली है, पाई बाई फोर पे, किस पॉइंट पे, पाई पे। आई बात समझ में। क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं, इसी का थ्री पार्ट है। F x equal four x minus x square by two, क्या है, f x equal four x minus x square by two, और आपको एक्स की वैल्यू दी है माइनस टू से नाइन बाई टू। करना क्या है, एफ डैश एक्स करो, ये आ गया four minus two x by two, two से टू कट गया, four minus x, f dash x को जीरो रखो क्रिटिकल पॉइंट निकालने के लिए, तो four minus x equal zero, x की वैल्यू आ गई फोर। अब हमें क्या मिला, तीन पॉइंट, एफ ऑफ फोर, और कॉर्नर वैल्यू पे भी चेक करना पड़ेगा, एफ ऑफ माइनस टू और f of nine by two, इन पे आप वैल्यू चेक कर लो। तो four into four minus x square है तो फोर का स्क्वायर कितना होगा, सिक्सटीन बाई टू, तो ये सिक्सटीन माइनस एट कितना हो गया, eight. F of minus two रखो तो four into minus two minus minus two का स्क्वायर कितना हुआ, four, four divide by two हो गया टू, तो ये हो गया minus eight minus two equal minus ten. F of nine by two रखो तो four into nine by two minus nine by two का स्क्वायर कितना हो गया, eighty one divide by four, और फोर को टू से मल्टीप्लाई किया कितना हो गया, एट, तो इसका वैल्यू कितना आएगा, टू, तो nine by two minus eighty one by eight. इसकी जो वैल्यू आई क्या आएगी, एट्टी वन को एट को नाइन से मल्टीप्लाई करो सेवेंटी टू, और इसको मल्टीप्लाई करो तो ये नेगेटिव वैल्यू आएगी। <clears throat> तो एट्टी वन को इसमें किया तो कितना हुआ, एट्टी वन को टू से किया तो one sixty two, one sixty two divide by sixteen, तो वन सिक्सटी टू में से सेवेंटी टू गायब हो गया, तो ये आपके पास आज सिक्स और nine, ninety, ninety divide by sixteen, ठीक है। तो ये आ गया फाइव पॉइंट समथिंग कुछ आएगा आपका, ठीक है। अब देखो ये फाइव पॉइंट सिक्स आ गया। अब देखो इसमें सबसे कम कौन सी है, माइनस टेन, राइट, और सबसे ज़्यादा कौन सी है, एट। आई आई बात समझे। तो ये हाँ ये तो फाइव है, ये तो एट, तो मैक्सिमम कितनी मिली value, absolute maximum value eight, किस पॉइंट पे, फोर पॉइंट पे। Absolute minimum value minus two पे कितनी मिली, minus ten. Okay, question number four देखते हैं, फिफ्थ का लास्ट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन नंबर फोर थे f x equal x minus one का whole square plus three, x की वैल्यू माइनस थ्री से वन के बीच में, राइट। क्या करोगे, एफ डैश एक्स करोगे, टू एक्स माइनस वन हो जाएगा, एफ डैश एक्स को जीरो रखोगे तो two x minus one equal zero, तो यहाँ से आपको एक्स की वैल्यू मिल गई वन।
क्रिटिकल पॉइंट वन मिल गया। अब क्या करोगे, एफ ऑफ में वन रखोगे, एफ ऑफ में माइनस थ्री रखोगे, एफ ऑफ में देखो एफ ऑफ माइनस थ्री से वन में था, अब वन ऑलरेडी रख चुके हैं, वन ऑलरेडी रख चुके हैं तो बार बार रखने की जरूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि क्रिटिकल पॉइंट भी वही है और कॉर्नर पॉइंट भी वही है। तो एफ ऑफ वन रखो तो one minus one zero plus three तो थ्री आ गया, और माइनस थ्री यहाँ पे रखो तो माइनस थ्री माइनस वन का स्क्वायर प्लस थ्री, ये माइनस फोर माइनस फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, सिक्सटीन का सिक्सटीन प्लस थ्री कितना हो गया नाइनटीन। तो ये हो गया एब्सोल्यूट मैक्सिमा, ये हो गया absolute minimum, absolute minimum. Okay, question number five भी खत्म। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं, find the maximum profit that company can make if the profit function is given by this. ये आपको फंक्शन दिया है और बोला मैक्सिमम प्रॉफिट निकालना है, मतलब मैक्सिमा निकालना है। ओके ओके, तो क्या कह रहा है ये मैक्सिमम प्रॉफिट निकालना है, तो आपको क्या करना है, डिफ्रेंशिएशन करना पड़ेगा पी डैश एक्स। ये हो गया zero minus seventy two minus thirty six x. Okay, और पी डैश एक्स जीरो रखोगे, P dash x equal zero, तो minus seventy two minus thirty six x equal zero, तो thirty six x equal minus seventy two, x की वैल्यू आ गई minus seventy two by thirty six, मतलब माइनस टू, एक्स की वैल्यू आ गई माइनस टू, राइट। अब माइनस टू इसका डबल डिफ्रेंशिएशन करते हैं पी डबल डैश एक्स, क्योंकि ये पॉइंट कौन सा है, मैक्सिमा मिनिमा पता तो करें, P double dash x find कर दे तो यहाँ से माइनस थर्टी सिक्स आ जाएगा, सॉरी पी डैश एक्स, हाँ minus thirty six, P double dash x कितना आ गया माइनस थर्टी सिक्स, ये क्या है लेस देन जीरो है, क्या है लेस देन जीरो है, तो आपको पता चल गया पी डबल डैश एक्स, इसमें देखो टू रख माइनस टू रख भी नहीं सकते क्योंकि कांस्टेंट है, तो माइनस थर्टी सिक्स ऑलरेडी दे रखा है, लेस देन जीरो है, तो आपको ये क्या मिला मीन मैक्सिमम, मैक्सिमा, तो एक्स इक्वल माइनस टू एक ही पॉइंट मिला क्रिटिकल पॉइंट, ये क्या है पॉइंट ऑफ मैक्सिमा, और मैक्सिमम वैल्यू कैसे मिलेगी, मैक्सिमम प्रॉफिट कैसे मिलेगा, पी में आप रखोगे माइनस टू, तो forty one minus seventy two into minus two minus eighteen into minus two का स्क्वायर, तो ये बन गया फोर्टी वन माइनस माइनस और माइनस प्लस हो गया, और ये हो गया वन फोर्टी फोर, और ये देखो minus eighteen into four, forty one plus one forty four, ये एटीन, ये एटीन इंटू फोर कितना हुआ seventy two minus seventy two. तो अब देखो ये कितना बन गया आपके पास, one forty four minus seventy two कितना हुआ टू और seven, seventy two, seventy two plus forty one, ये आपके पास बन गया है थ्री और वन वन, तो ये वन वन थ्री आपका एब्सोल्यूट मैक्सिमम वैल्यू इसकी कितनी मिली वन वन थ्री। एक बार कंफर्म कर लेते हैं पीछे, 6.5 का क्वेश्चन नंबर 6 है, हाँ 113। ओके, क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं। इसमें बोला है कि, आ, मैक्सिमा और मिनिमा फाइंड करो, यहाँ पे इंटरवल दे रखा है। अब देखो ध्यान से देखो, अब आप बोलोगे सर मैक्सिमा और मिनिमा ही दिया है तो हम तो लोकल निकालेंगे, लेकिन यहाँ पे क्या दिया है आपको, इंटरवल भी दिया है, और वो भी कौन सा इंटरवल है, क्लोज इंटरवल। ओपन होता है इस तरह तो, तो आप लोकल ही मानते, लेकिन अगर मैंने बताया था क्रिटिकल पॉइंट मिले हैं, उसके बाद अगर क्लोज इंटरवल मिले तो वहाँ पे अगर मैक्सिमा बोल रहा है तो भी समझ लेना कि एब्सोल्यूट मैक्सिमा की बात कर रहा है, राइट। तो यहाँ से देखते हैं, फंक्शन आपका दिया है थ्री एक्स की power four minus eight x cube plus twelve x square minus forty eight x plus twenty five. तो ये एफ एक्स आपका हो, एफ डैश एक्स हो जाएगा twelve x cube minus twenty four x square plus twenty four x minus forty eight. F dash x को जीरो रखोगे, ठीक है, तो twelve x cube minus twenty four x square plus twenty four x minus forty eight equal zero. यहाँ से ट्वेल्व कॉमन आ रहा है, उड़ा दो कॉमन लेके, राइट, ये ट्वेल्व एक्स, ओके, तो x cube minus two x square plus two x minus four equal zero. अब ये क्यूबिक इक्वेशन है, इसके रूट्स क्या होंगे? अब देखो यहाँ पे x cube minus two x square है, इनमें से एक्स स्क्वायर कॉमन आ जाएगा और यहाँ से टू कॉमन आ जाएगा, तो ये एक्स स्क्वायर कॉमन आ गया तो क्या बचा एक्स माइनस टू, और यहाँ से टू कॉमन आया तो क्या बचा x minus two equal zero. अब इन दोनों में से एक्स माइनस टू कॉमन आ रहा है तो एक्स माइनस टू और x square plus two equal zero. अब देखो क्या ये कभी जीरो हो सकता है? स्क्वायर प्लस टू ये कभी जीरो नहीं हो सकता, तो इसको तो नहीं ले सकते हम, तो ये जीरो होगा, रिस्पॉन्सिबल होगा जीरो बनाने के लिए। तो x minus two equal zero, तो एक्स की वैल्यू आ गई टू। अब आपके पास कितने पॉइंट्स हो गए, एक तो हो गया क्रिटिकल पॉइंट और एक हो गया कॉर्नर्स वैल्यू। तो आपको चेक करना है f of two, f of zero और एफ ऑफ थ्री, इन तीनों पे वैल्यू चेक करने हैं। जो भी मैक्सिमम आए वो आप लिख लेना कि मैक्सिमम वैल्यू किस पॉइंट पे, टू जीरो थ्री किसी पे भी आ सकती है। मैं आपको आंसर देके बता देता हूँ। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ, <clears throat> हाँ आपको x इक्वल टू पे मिलेगा मिनिमा, मिनिमा मिलेगा और, और वैल्यू मिलेगी, मिनिमम वैल्यू मिलेगी माइनस थर्टी नाइन, और x इक्वल जीरो पे आपको मैक्सिमा मिलेगा और मिलेगी ट्वेंटी फाइव। ओके, तो इस तरह से आप टाइम बचा के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट देखते हैं। At what point in the interval 0 to 2 pi does the function sin 2x attain its maximum value? Okay, पूछ रहा है कि 0 से 2 पाई में क्या sin 2x अपनी मैक्सिमम वैल्यू अटेंड करती है, ठीक है, मतलब आ, उसकी मैक्सिमम वैल्यू हमको प्राप्त होती है, तो हम देख लेते हैं एक बार, ठीक है। तो देखो हमें क्या फंक्शन क्या दिया है, फंक्शन दिया है हमको साइन टू एक्स, ओके, उसका डिफ्रेंसिएशन करेंगे, क्रिटिकल पॉइंट निकालेंगे, एफ डैश एक्स कितना हो जाएगा two cos two x, okay. फिर इसका क्या करेंगे, एफ डैश एक्स को जीरो रखेंगे, तो देखो two cos two x equal zero रखेंगे, राइट। तो कॉस टू एक्स यहाँ से कितना मिल गया, ये जीरो नीचे, टू नीचे आ जाएगा जीरो का तो जीरो, ठीक है। अब कॉस जीरो कब कब होता है, जीरो से टू पाई में, देखो जीरो से टू पाई में, तो इसका जनरल सॉल्यूशन हम लेंगे तो टू एक्स हो जाएगा आपका two n plus one pi by two, in in value पे जीरो होगा, तो एक्स कहाँ पे जीरो जीरो होगा, तो two n plus one pi by four. तो ये आपका आ गया जनरल सॉल्यूशन। अब हम उसमें एन की वैल्यू रख दे रख के देखते हैं, एन इक्वल जब जीरो रखते हैं, ये एक्स है ये एन है, एन इक्वल जीरो रखते हैं, जब एन इक्वल जीरो रखते हैं तो आपको एक्स की वैल्यू क्या मिलती है, zero plus one pi by four, pi by four मिल गई। जब एन इक्वल वन रखते हैं तो आपको कितनी मिल जाएगी, वन यहाँ पे आ जाएगा, तो two into one two plus one three pi by four, तो एक्स की वैल्यू कितनी मिलेगी three pi by four. N equal to रखते हैं, टू रखेंगे तो फोर और five, five pi by four. N की वैल्यू थ्री रखते हैं तो एक्स की वैल्यू मिल जाएगी three six seven, seven pi by four, okay. और अभी उससे और ज़्यादा रखोगे तो आपको क्या मिलेगा, एन की वैल्यू फोर रखने पे देखो four into two eight nine, nine pi by four, जो टू पाई से ज़्यादा हो जाएगा, राइट। तो हमें तीन वैल्यू यहाँ पे क्रिटिकल पॉइंट की मिली जो टू जीरो से टू पाई में एडजस्ट करती हैं, क्योंकि हमें जीरो से टू पाई में ही देखना है। ज़्यादा अगर आगे जाते तो टू पाई से बाहर चला जाता, इंटरवल से ही बाहर चला जाता। अब देखो हमें क्या निकालना है, मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है। तो समझो हमें तीन तो क्रिटिकल पॉइंट मिले हैं, राइट, और दो हमें मिले हैं कॉर्नर पॉइंट। तो इन पांचों को हम चेक करेंगे, एक एक करके रखेंगे। F three pi by four रखेंगे, F five pi by four रखेंगे और F seven pi by four रखेंगे, राइट। उसके बाद आप रखोगे एफ ज़ीरो और एफ टू पाई। इन पांचों की वैल्यू रख के हम देखेंगे कि मैक्सिमम कहाँ पे मिल रहा है और मिनिमम कहाँ पे मिल रहा है, ठीक है। तो जब थ्री पाई बाई फोर रखोगे आपको साइन साइन टू एक्स में, वाई तो यही है ना, फंक्शन यही है sine two x, sine two x में जब हम थ्री पाई बाई फोर रखते हो तो हमको क्या थ्री पाई बाई फोर पे हमको क्या वैल्यू मिलेगी, देख लेते एक बार। थ्री पाई बाई फोर पे, सॉरी एक minute, n equal one, okay okay, देखो जब हमने n equal three pi by four, five pi by four, seven pi by four, हाँ एक और पाई बाई फोर भी मिला ना, चारों वैल्यू मिली हमें क्रिटिकल पॉइंट की। तो एक यहाँ पे एक और आएगा pi by four, f of pi by four, right. और f of pi by four sine two x में रखोगे तो आपको मिलेगा वन, ठीक है, कैसे मिलेगा, sine two into pi by four, x की जगह पाई बाई फोर रखा तो टू से टू, फोर से टू कट गया टू टाइम्स, तो pi by sine pi by two कितना होता है वन। इसी तरह से आपको f of three pi by four कितना मिल जाएगा, minus one, f of five by five pi by four कितना मिल जाएगा one, f of seven pi by four कितना मिल जाएगा minus one, right. F of zero, sine में जीरो कितना होता है जीरो, और f of two pi, sine two pi भी कितना होता है जीरो। अब देखो आपको हमें क्या मैक्सिमम वैल्यू चाहिए, तो मैक्सिमम वैल्यू आपको कहाँ कहाँ पे मिली, फाइव पाई बाई फोर पे और पाई बाई फोर पे। आई बात समझ में? और किस किस पॉइंट पे मिली, फाइव पाई बाई फोर पे, पाई बाई फोर पे। तो देखो फाइव पाई बाई फोर पे आपको मिली वन और आपको पाई बाई फोर पे भी कितनी मिली वन। तो ये दो पॉइंट ऐसे हैं, हमें पॉइंट ही तो पूछे, एट what point, दो पॉइंट ऐसे हैं जिन पे साइन टू एक्स अपनी मैक्सिमम वैल्यू अटेंड करेगा। ओके, क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या कह रहा है, what is the maximum value of function this, इस फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी। ओके, तो फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू के लिए पहले एफ डैश एक्स करेंगे हम, ये क्या हो जाएगा कॉस एक्स और साइन एक्स का कॉस एक्स हो गया और कॉस एक्स का हो गया माइनस साइन एक्स। ओके, तो एफ डैश एक्स जीरो रखेंगे, एफ डैश एक्स जब हम जीरो रखेंगे तो cos x minus sine x equal हो गया जीरो, तो यहाँ से टेन एक्स आ जाएगा वन, तो एक्स की वैल्यू इन जनरल कितनी आ जाएगी n pi plus pi by four, right. अब एन की वैल्यू अलग अलग रखते जाएंगे तो हमको अलग अलग वैल्यू मिलती जाएगी, राइट। अब एन की वैल्यू जब जैसे वन रखते हैं, जीरो रखते हैं, तो एक्स की वैल्यू मिली pi by four, right. N की वैल्यू वन रखते हैं तो एक्स की वैल्यू मिली pi plus pi by four, कितनी मिली pi plus pi by four. अब देखो एक एक करके रखते हैं, फंक्शन में रखते हैं पाई बाई फोर, फंक्शन में पाई बाई फोर रखा तो sine pi by four plus cos pi by four कितना हो गया one by root two plus one by root two, तो ये कितना हो गया टू बाई रूट टू, और आंसर कितना मिला रूट टू। अब pi plus pi by four रखते हो तो देखो sine pi plus pi by four plus cos pi plus pi by four, देखो ये थर्ड क्वाड्रेंट है, ये भी थर्ड क्वाड्रेंट है, राइट। थर्ड क्वाड्रेंट में साइन भी नेगेटिव होता है तो minus sine pi by four हो जाएगा, और थर्ड क्वाड्रेंट में कॉस भी नेगेटिव होता है तो कॉस पाई बाई फोर हो जाएगा। तो ये आ गया minus one upon root two और minus one upon root two, तो ये आपका minus two by root two, तो आपका आंसर कितना मिला माइनस रूट टू, राइट। तो आपको मिनिमम वैल्यू कितनी मिली माइनस रूट टू, किस पॉइंट पे, इस पॉइंट पे, ये कितना हो गया फाइव पाई बाई फोर पे, फाइव पाई बाई फोर पे। और मैक्सिमम वैल्यू कितनी मिली रूट टू, किस पॉइंट पे, पाई बाई फोर पे। ओके, क्वेश्चन नंबर नाइन खत्म। क्वेश्चन नंबर टेन देखते हैं।
Find the maximum value of this function in interval one to three. और सेकेंड बारी में कह रहा है कि अगर इंटरवल माइनस थ्री से माइनस वन होता तो आप क्या रखते हैं। ओके, तो देखो पहले सॉल्व करते हैं। एफ एक्स है, फंक्शन कितना दिया आपको, two x cube minus twenty four x plus one zero seven. आप उसका एफ डैश एक्स निकालोगे, ये हो गया six x square minus twenty four. F dash x zero रखोगे तो six x square minus twenty four equal zero, तो six x square equal twenty four, तो एक्स स्क्वायर इक्वल आ गया चार और एक्स इक्वल आ गया प्लस माइनस टू। अब देखो पहली बार में हमें इंटरवल कितना दिया वन टू थ्री, और यहाँ पे क्रिटिकल पॉइंट कितना आ रहा है, एक तो आ रहा है टू और एक आ रहा है माइनस टू। क्या minus two one two three में आता है? नहीं आता, तो इस केस में ये माइनस टू नहीं आएंगे पहला केस में। तो क्या हमारा क्रिटिकल पॉइंट कितना हो जाएगा, f of two, f of one और एफ ऑफ थ्री। इन तीनों पे हम वैल्यू चेक करेंगे फंक्शन की, इन तीनों पे वैल्यू चेक करेंगे, जो भी मैक्सिमम आएगी वो मैक्सिमम लिख लेंगे और जो भी मिनिमम आएगी वो मिनिमम लिख लेंगे, राइट। आप ये चेक कर लेना। सेकंड बारी में देखते हैं फाइंड मैक्सिमा ऑफ सेम। अब है माइनस थ्री से माइनस वन, अब इंटरवल कितना हो गया माइनस थ्री से माइनस वन। अब देखो अब ये माइनस टू इस इंटरवल में लाई करता है, ठीक है, minus three minus two, right, ये आता है। तो अब हमारा पॉइंट चार हो जाएंगे, टू माइनस टू और वन और थ्री, हाँ, और ये भी हो जाएगा माइनस थ्री, एक मिनट एक मिनट। अब हमारे माइनस थ्री से माइनस वन में पॉइंट कितने हो जाएंगे, अब टू हट जाएगा। देखो इस बारी में जो टू होता है क्रिटिकल पॉइंट और माइनस टू में से टू हट जाएगा, तो अब हमारा क्रिटिकल पॉइंट कितना, मतलब पॉइंट कितने बन जाएंगे, minus three minus two minus one, क्योंकि टू भी क्रिटिकल पॉइंट था जो हट गया दूसरे केस में। तो इन पे भी आप वैल्यू देख लेना फंक्शन की, जो भी मैक्सिमम हो वो मैक्सिमम हो जाएगा आपका, जो मिनिमम वैल्यू आएगी वो मिनिमम हो जाएगी। ओके, क्वेश्चन नंबर इलेवन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन क्या कह रहा है, it is given that x equal one the function this attained at maximum value. क्या बोल रहा है कि ये जो फंक्शन है x इक्वल वन पे अपनी मैक्सिमम वैल्यू दे रहा है, राइट, और हमें इंटरवल दिया है जीरो से टू। अब देखो ध्यान से दो, इसी लाइन से समझो, हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था जहाँ पे भी फंक्शन मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू देता है वहाँ पर आपका एफ डैश एक्स क्या हो जाएगा, जीरो, क्योंकि स्लोप कितनी हो जाएगी, जीरो। तो हम यहाँ पे कर देते हैं एफ डैश एक्स कितना हो जाएगा, जीरो होना चाहिए, क्योंकि जहाँ पे मैक्सिमम मिलेगा वहाँ पे जीरो होना चाहिए। तो देखते हैं यहाँ पे एफ डैश एक्स करते हैं, इसका एफ डैश एक्स करोगे तो आपको मिलेगा four x cube minus sixty one twenty one sixty two into two कितना हो जाएगा फोर और twelve, one twenty four x plus a. अब देखो हमें कहाँ पे जीरो होगी ये, एक्स इक्वल वन पे ये मैक्सिमा देगा, तो एफ डैश वन यहाँ पे भी वन हो जाएगा, एफ डैश वन कितना होना चाहिए जीरो, तो वन रखते हैं इसमें, तो फोर इंटू वन का cube minus one twenty four into one plus a.
सॉरी हाँ प्लस ए है, प्लस ए है, तो ये कितना हो गया जीरो। अब देखो सॉल्व करते हैं, four minus one twenty four plus a equal zero, तो ए कितना हो जाएगा one twenty four minus four, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई वन ट्वेंटी। देखो मैंने क्या किया, उसने बोला था कि ये जो फंक्शन है एक्स इक्वल वन पे मैक्सिमा दे रहा है, तो आपको पता है मैक्सिमा मिनिमा जहाँ पे मिलता है वहाँ पे हमारा टेंजेंट की स्लोप कितनी हो जाएगी जीरो, मतलब एफ डैश वन कितना हो जाएगा जीरो। तो मैंने वैल्यू रख दी और ए की वैल्यू निकाल दी, हमें ए की वैल्यू ही फाइंड करनी थी। ओके, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं, find the maximum and minimum value of this in zero से टू पाई में, जीरो से टू पाई में इनकी वैल्यू फाइंड करनी है मैक्सिमम और मिनिमम। तो फंक्शन क्या दिया है, x plus sine two x, f dash x कितना हो जाएगा one plus two cos two x, right. अब समझो एफ डैश एक्स को जीरो करो, करोगे तो one plus two cos two x equal zero, तो टू कॉस टू एक्स कितना हो जाएगा माइनस वन, तो कॉस टू एक्स कितना हो गया minus one by two, right. तो टू एक्स कितना हो जाएगा, इसका जनरल सॉल्यूशन क्या आता है two n pi plus minus two pi by three, क्योंकि cos two pi by three कितना होता है, सॉरी माइनस वन कितना होता है minus one by two, two pi by three. तो यहाँ से एक्स कितना मिल जाएगा एन पाई प्लस माइनस, ये टू नीचे आ जाएगा, इसके नीचे टू आया तो टू से टू कट गया, इसके नीचे टू आएगा तो पाई बाई थ्री बच जाएगा। ये आ गया जनरल सॉल्यूशन एक्स, ठीक है। अब एक्स की वैल्यू रखते हैं, एन की वैल्यू रखते हैं, एन इक्वल जीरो, तो एक्स आपका बन जाएगा, यहाँ पे जीरो रखोगे तो पाई बाई थ्री बन जाएगा, एन की वैल्यू वन रखोगे <clears throat> तो एक्स की वैल्यू बन जाएगी pi plus pi by three, दो बनेगी, एक तो pi plus pi by three आएगी और एक आएगी pi minus pi by three. N की वैल्यू टू रखते हो तो एक्स की वैल्यू आएगी two pi plus pi by three और दूसरी आएगी two pi minus pi by three. अब देखो ये क्या होता है, ये कितना है टू पाई से ज़्यादा चला गया, टू पाई प्लस हो गया, लेकिन हमें जीरो से टू पाई में ही दिया है, तो ये वाला केस कैंसिल हो जाएगा, राइट। ये टू पाई माइनस है, पाई माइनस है, तो ये तीनों सब वैलिड केस है, राइट। तो अब क्या चेक करना है, हमें मैक्सिमम मिनिमा चाहिए, तो पहले तो चेक करो f of pi by three पे, फिर f of two pi by three पे, फिर f of four pi by three पे, फिर आपको चेक करना है फोर पाई बाई थ्री हो गया, ये pi two pi by three हो गया, और सिक्स पाई सिक्स, एक मिनट, टू पाई माइनस आई, तो six pi minus five pi by three, एक मिनट, ये आपका आ गया फोर पाई बाई थ्री, ये आ गया टू पाई बाई थ्री, ये पाई बाई थ्री, हाँ ये हाँ five pi by three, six pi minus pi, five pi by three. और कॉर्नर वैल्यू भी चेक करनी पड़ेगी, f of zero, f of zero और एफ ऑफ टू पाई। तो इन सब में जो आपका मैक्सिमम वैल्यू मिले वो आपका मैक्सिमम हो जाएगा, जो मिनिमम मिले वो मिनिमम हो जाएगा।
ओके, तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व खत्म हो गया है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन से लेके क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स ये सारे हमें लैंग्वेज वाले क्वेश्चन है, ठीक है। इसमें हमें इक्वेशन बनानी पड़ेगी, समझ के सारा बनाना पड़ेगा। तो आप कमेंट में बताना, मैं इसका एक अलग पूरा सेशन बना दूंगा थर्टीन से लेके ट्वेंटी सिक्स तक, ठीक है। तो हमें थर्टीन से ट्वेंटी सिक्स इस video में नहीं मिलेगा, तो हमें ट्वेंटी सेवन से स्टार्ट करते हैं। जो तीन एम सी क्यू दिए हैं उसके बारे में देख लेते हैं। बोल रहा है कि the point on the curve x square equal to y which is nearest to the point zero comma five. देखो ये क्या कह रहा है, एक कर्व है x square equal to y, right. ये इस तरह सा, ये इस तरह सा कोई कर्व है। अब बोल रहा है इस पर एक पॉइंट है कोई भी, ठीक है, point on the curve this, इस पर एक कोई पॉइंट है समझो एक्स कॉमा वाई, और बोल रहा है कि zero comma five, zero comma five इससे इसकी सबसे नियरेस्ट जो क्या डिस्टेंस है वो आपको निकालनी है। क्या कह रहा है समझो, ये कर्व है, इस पर एक पॉइंट है एक्स कॉमा वाई, और वो ऐसा पॉइंट निकालना है जिससे इसकी डिस्टेंस सबसे पास में है, सबसे नियरेस्ट है। तो देखो कैसे निकालेंगे आप समझो, आपको क्या करना है, दो पॉइंट है हमारे एक्स कॉमा वाई और दूसरा पॉइंट दिया जीरो कॉमा फाइव, इनके बीच का दोनों का डिस्टेंस निकालना है। तो जैसे मान लिया मैंने डी पॉइंट निकालना है, एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है। अब समझो मैंने डी मान लिया, अब देखो आपका डी क्या बन जाएगा, दो पॉइंट के बीच का डिस्टेंस क्या होता है, एक्स माइनस एक्स वन का होल स्क्वायर, मतलब एक्स माइनस जीरो का स्क्वायर कितना हो जाएगा, x square plus y minus five का स्क्वायर, राइट। तो देखो डी स्क्वायर दोनों तरफ स्क्वायर करूंगा तो हट जाएगा, x square plus y minus five का स्क्वायर। अब देखो ये सारा वाई में इक्वेशन है, ये एक्स में, तो मैं एक्स स्क्वायर की जगह टू वाई रख सकता हूँ, राइट। तो मैं रख रहा हूँ d square equal x square की जगह टू वाई रख दिया प्लस वाई माइनस फाइव का होल स्क्वायर कर दिया, तो डी स्क्वायर बन गया two y plus y square minus ten y plus twenty five. तो ये मिल गया आपको y square minus two y minus ten y minus eight y plus twenty five, d square ये मिला। अब देखो डी स्क्वायर को मैं एक मान लेता हूँ जेड वैल्यू, ठीक है, ताकि डिफ्रेंसिएशन करने में ईजी रहेगा। तो जेड आपके पास आ गया y square minus eight y plus twenty five. अब देखो इसका क्या निकालना है, पॉइंट निकालना है, तो डिफ्रेंसिएशन करते हैं एक बार, d z by d y, y के रिस्पेक्ट में करेंगे इस पर, तो ये हो जाएगा टू वाई माइनस एट, इसको जीरो रखेंगे क्योंकि हमें उस वो पॉइंट फाइंड करना है एक बार जहाँ पे ये मैक्सिमम और मिनिमम वैल्यू देगा, स्लोप फाइंड करनी है जीरो, तो two y minus eight equal zero, तो वाई की वैल्यू आ गई plus minus two root two, sorry एक मिनट, वाई की वैल्यू आ गई टू वाई इक्वल एट, तो वाई की वैल्यू आ गई आपके पास फोर, वाई की वैल्यू फोर आ गई, वाई की वैल्यू यहाँ पे रखते हैं तो एक्स की वैल्यू क्या मिलती है देखते हैं, x square equal to y है और वाई की वैल्यू है फोर, राइट। तो एक्स स्क्वायर हो जाएगा एट, तो एक्स आ गया आपके पास plus minus two root two. तो आपके पास कितने दो पॉइंट मिले, एक two root two comma four और एक मिला minus two root two comma four. ये दो ऐसे पॉइंट हैं, एक इस तरफ होगा एक इस तरफ होगा, दो ऐसे पॉइंट है जिससे इसकी डिस्टेंस सबसे नज़दीक होगी। आई बात समझ में? क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन में आपका आंसर हो जाएगा two root two comma four, okay, A हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखते हैं। ट्वेंटी एट क्या कह रहे हैं, for all real value of x minimum value निकालनी है इसकी। सिंपल है, आपको डिफरेंशिएशन करना आना चाहिए खाली। One minus x plus x square divide by one plus x plus x square. देखो इसका डिफरेंशिएशन मैं करके लाया हूँ आपके लिए, तो एफ डैश एक्स इसका हो जाएगा minus two one minus x square divide by one plus x plus x square का होल स्क्वायर, राइट। इसका डिफरेंशिएशन जब आप करोगे तो यही मिलेगा। अब उसको क्या करोगे, जीरो रखोगे, इसको जीरो रखो तो minus two one minus x square divide by one plus x plus x square का होल स्क्वायर इक्वल जीरो, ये इस तरफ चला जाएगा। तो यहाँ से आपका one minus x square equal zero, तो एक्स की वैल्यू आ गई प्लस माइनस वन। एक्स की वैल्यू आपको कितनी मिली, प्लस माइनस वन। अब फंक्शन में रखते हैं एफ, एफ ऑफ वन रखोगे और एफ ऑफ माइनस वन रखोगे। एफ ऑफ वन रखोगे तो आपके पास मिलेगा, देखो यहाँ पे वन रखते हैं तो जब आप वन रखोगे तो आपको मिल जाएगा वन बाई थ्री, और माइनस वन रखोगे तो आपको मिल जाएगा थ्री। तो एक आपको ये मिनिमम वैल्यू मिल गई, ये आपको मैक्सिमम वैल्यू मिल गई किस पॉइंट पे, माइनस वन और वन। तो आपको कौन सी वैल्यू चाहिए, मिनिमम, मिनिमम वन बाई थ्री, तो आपका आंसर हो जाएगा D. Okay, question number twenty nine देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन क्या कह रहा है कि मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है इस फंक्शन की, y equal x x minus one plus one की पावर वन बाई थ्री और जीरो से लेके वन तक, जीरो से लेके वन तक एक्स की वैल्यू है, ठीक है। अब देखो इसका भी मैं डिफ्रेंसिएशन आपके लिए करके लाया हूँ, तो उसका एफ डैश एक्स कितना हो जाएगा, ये फंक्शन था, इसका एफ डैश एक्स है आपका two x minus one divide by three x square minus x plus one की पावर टू बाई थ्री, ये आपका इसका डिफ्रेंसिएशन है, ठीक है। अब एफ डैश एक्स इसका जीरो करोगे आप तो ये क्या बन जाएगा, two x minus one divide by three x square minus x plus one की power two by three equal zero हो गया, ये इस तरफ चला गया तो two x minus one equal zero, तो एक्स इक्वल आ गया वन बाई टू। अब देखो ये तो आ गया क्रिटिकल पॉइंट और ये कॉर्नर पॉइंट दिए, इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं जीरो कॉमा वन। तो आपको एफ ऑफ जीरो पे फाइंड करना है, f of one by two पे फाइंड करना है और एफ ऑफ वन पे फाइंड करना है। इस पे क्या क्या वैल्यू दे रहा है, जीरो पे आपको वैल्यू देखो, जीरो रखोगे तो वन, जीरो पे वन देगा, वन बाई टू यहाँ पे रखो, वन बाई टू रखो तो one by two, one by two minus one कितना हो गया, minus one by two plus one, तो one minus one by four, तो ये आ गया आपका Three by four, three by four की पावर वन बाई थ्री, तो ये आ गया थ्री बाई फोर की पावर वन बाई थ्री, ये लेस देन वन ही है देख लो, ठीक है, three by four less than one है। और एफ ऑफ वन पे कितना आ जाएगा, वन यहाँ पे रखोगे तो जीरो और जीरो वन की पावर थ्री, तो देखो ये आ गया वन आपका, ठीक है। तो आपको क्या मिला, एफ ऑफ जीरो पे भी मैक्सिमम मिला और एफ ऑफ वन पे भी मैक्सिमम मिला, और मैक्सिमम वैल्यू कितनी मिली, वन, तो यहाँ से आपका आंसर सी हो जाएगा। ओके, तो इस तरह से हमने आपका सिक्स चैप्टर ख़त्म करवा दिया है। ओके, सिक्स पॉइंट फाइव आपका कंप्लीट हो गया है। और इसमें जो हमें लैंग्वेज वाले जो क्वेश्चन बचे हैं ऐसे ऐसे इस तरह से, वो हम एक आप कमेंट में बताना, मैं एक अलग से आपके लिए वीडियो बना दूंगा। तो I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हमने Ncert जो पहला पार्ट है, Ncert part 1 है, वो ख़त्म कर दिया है। अगले वीडियो से हम Ncert part 2 शुरू करने वाले हैं। Thank you.